नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका एक बार फिर से आज के मुख्य समाचार के इस ताज़ा तरीन वीडियो में। हर एक बड़ी खबर मुख्य समाचार सुबह से लेकर शाम तक की ऑल इंडिया से निकल कर आने वाली बड़ी खबरें जानेंगे सिर्फ 10 मिनट में। इसलिए भाइयों गुजारिश है आपसे कि वीडियो में अंतिम तक जरूर बने रहिएगा। तो दोस्तों, आज की सबसे पहली बड़ी खबर, देशवासियों के लिए बड़ी अपडेट। देश में हुआ बड़ा ऐलान, मोदी सरकार ने इन तीन चीज़ों के बंद करने का लिया फैसला, आम जनता को लगेगा बड़ा झटका। भाइयों बहनों, आज रात 12 बजे से देश में ऐसी तीन चीज़ें हैं जिन्हें बंद कर दिया जाएगा। सात ऐसे नए नियम हैं जो कि यहाँ पर संपूर्ण देश में लगने वाले हैं। अगर आपको इनकी पहले से जानकारी होती है तो आपको फ़ायदा होगा, वरना बाद में नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। वहीं सालाना छः हज़ार के अलावा किसानों को सरकार दे रही है छत्तीस हज़ार रुपये, उठा लीजिए तुरंत फ़ायदा। अगर आप भी किसान हैं तो छः हज़ार पीएम किसान की जो किस्त मिलती है उसके साथ साथ छत्तीस हज़ार रुपये और मिलेंगे। कैसे मिलेगा जानना चाहते हैं तो अंतिम तक बने रहिएगा। इसी के साथ अभी अभी देश में देखने को मिला एक भयंकर हादसा, सुनते ही देश के माननीय प्रधानमंत्री भी तुरंत घटना स्थल की ओर हो चुके हैं रवाना। दोस्तों, एक बड़ा हादसा, बड़ी घटना देश में हो चुकी है जिसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी। आखिरकार क्या ऐसी बड़ी घटना हुई है, जानने के लिए अंतिम तक बने रहिए। वहीं आठवीं पास महिलाओं एवं पुरुषों को मिलेगी सरकारी नौकरी, निकला है सुनहरा मौका, करवा लीजिए तुरंत आवेदन। तो दोस्तों, आखिरकार किस किस विभाग में किन पदों पर यह भर्तियां निकाली गई हैं, अगर आप भी सरकारी नौकरी का सपना देख रहे हैं, आठवीं मात्र पास हैं, तो अंतिम तक बने रहिएगा। आवेदन कराने की पूरी प्रक्रिया आपको बताई जाएगी। वहीं बड़ी खुशखबरी, बेटियों के लिए सरकार लेकर आई दमदार स्कीम, अब हर महीने मिलेंगे पंद्रह हज़ार रुपये। आपके भी घर में बालिका है, कोई बिटिया है, तो अब सरकार की तरफ से आपको हर महीने पंद्रह हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। अगर आप भी जानना चाहते हैं या आखिरकार कैसे पैसे मिलेंगे तो आपको यहाँ पर पूरी प्रक्रिया बताई गई है। वहीं अगली बड़ी खबर, बीजेपी सरकार का बड़ा ऐलान, किसानों का कर्ज होगा माफ, तुरंत करवाएं आवेदन, सिर्फ इस तारीख तक ही मिलेगा फायदा। तो दोस्तों, अगर आप भी किसान हैं तो कैसे कर्ज माफ करवाना है इसकी भी जानकारी देंगे। वहीं दूध हुआ फिर से महंगा, छः महीने में दूसरी बार बढ़ी है कीमतें, तो नई दरें नई कीमतें भी जानने को मिलेंगी। इसके अलावा जनधन खाता धारकों के आई मौज, मिलेगा अब एक लाख तीस हज़ार रुपये का फ़ायदा। अगर आपका भी बैंकों में अकाउंट है और वो जनधन खाता है तो आपके लिए एक बहुत ज़रूरी खबर आ रही है, या एक लाख तीस हज़ार रुपये आपको मिल सकता है। पूरी अपडेट, पूरी जानकारी इस वीडियो में बताई जाएगी। वहीं अगली बड़ी खबर, बिजली बिल माफ़ी योजना का बड़ा ऐलान, अब इतने लोगों का पिछले एक साल तक का बिजली बिल होगा माफ़। अगर आपका भी बिजली का बिल बकाया चल रहा है और उसे आप जमा नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों, तो सरकार की तरफ से एक साल का बिजली बिल माफ़ करने का ऐलान हुआ है। इस राज्य के ही लोगों को सिर्फ मिलेगा फ़ायदा। पूरी जानकारी, पूरी अपडेट अभी बताएंगे।
वहीं आम जन के लिए जरूरी खबर, दिवाली पर इस बार सरकार देगी मुफ्त में रसोई गैस सिलेंडर, साथ ही मिलेंगे पंद्रह सौ रुपये। जी हाँ दोस्तों, लाभार्थियों के लिए बड़ी खबर आ रही है, मुफ्त में रसोई गैस सिलेंडर देने का सरकार ने बड़ा वादा कर दिया है। तो किन राज्य के लोगों को और कहाँ के लोगों को मिलेगा, पूरी खबर जानने को मिलेगी। वहीं अब बसों में मजदूर भाई कर सकते हैं फ्री में सफ़र, नहीं देना होगा किराया। जी हाँ भाइयों बहनों, मजदूरों को लेकर सरकार ने एक तोहफा दिया है, इसकी भी जानकारी देंगे। तो आइए हर एक खबर मुख्य समाचार के साथ इस वीडियो में जानते हैं। सोना चांदी, पेट्रोल डीजल, रसोई गैस cylinder, Aadhaar card, voter card, PAN card के अलावा राशन कार्ड को लेकर बड़ी खबर आ रही है। साथ ही कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो महंगी हो चुकी हैं देश में। आज रात 12 बजे से कुछ चीज़ें सस्ती भी हो जाएंगी। तो कौन-कौन सी चीज़ें महंगी, कौन-कौन सी चीज़ें सस्ती होंगी, इसकी भी जानकारी देंगे। तो चलिए उससे पहले आपसे, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक निवेदन है, लाल बटन को दबाकर बेल की घंटी को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर दीजिएगा। तो दरअसल आज की सबसे पहली बड़ी खबर, देश में बीड़ी, सिगरेट, गुटखा और पान मसाला खाना पड़ेगा महंगा, सरकार ने दाम बढ़ाने का कर दिया है ऐलान। भाइयों बहनों, आपको बता दें, इस बार का वित्तीय बजट 2023-24 का देश की केंद्र सरकार की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी की तरफ से पेश किया गया है, जिसमें आपको बता दें कई ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें महंगा करने का ऐलान हुआ है, साथ ही कुछ चीज़ों के सस्ता करने का फैसला लिया गया है। आपको बता दें, पान मसाले पर टैक्स को सरकार की तरफ से बढ़ा दिया गया है। उत्तर प्रदेश में भी बताया जा रहा है कि टैक्स को दोगुना कर दिया गया है और केंद्र स्तर पर भी सरकार ने टैक्स बढ़ाया है, जिसके बाद बीड़ी, सिगरेट, गुटखा, पान मसाला और शराब यानी धूम्रपान वाली जितनी भी चीज़ें हैं वो अब महंगी हो जाएंगी। दोगुना यहाँ पर अब आपको दाम चुकाना पड़ सकता है। इसके अलावा अगली बड़ी खबर, सालाना सरकार दे रही है छः हज़ार के अलावा छत्तीस हज़ार रुपये, उठा लीजिए तुरंत फ़ायदा। आप भी अगर गरीब हैं, किसान हैं, तो भारत सरकार की तरफ से किसानों के लिए कई कदम उठाए गए हैं, जिसमें से छः हज़ार रुपये पीएम किसान योजना के तहत तो आपको मिलते ही हैं। अब साथ ही आपको छत्तीस हज़ार रुपये सालाना यानी तीन हज़ार रुपये महीना भी मिलेगा। जी हाँ भाइयों बहनों, आवेदन कराने के लिए सरकार की तरफ से प्रक्रिया भी जारी कर दी गई है। जिन किसानों की उम्र 18 से 40 वर्ष के बीच में है, अब वो लोग पीएम श्रम योगी मानधन योजना का फ़ायदा ले सकते हैं। आपको बता दिया जाए कि इस योजना में आपको प्रीमियम के रूप में पचपन रुपये से लेकर दो सौ रुपये तक आपको जमा करना होगा। साठ वर्ष के बाद आपको इसमें तीन हज़ार रुपये तक प्रति माह पैसा मिलेगा, यानी सालाना छत्तीस हज़ार रुपये सरकार देगी। वहीं अगली बड़ी खबर, तीस तारीख तक राशन कार्ड को कराएं आधार से लिंक, नहीं तो अब राशन कार्ड हो जाएगा रद्द। दोस्तों, इस समय की, इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। आपका अगर आधार कार्ड बना है, राशन कार्ड बना है, तो बता दें भारतीय राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत जन वितरण प्रणाली के अंतर्गत जिन उपभोक्ताओं का अब राशन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं होगा, उनको यहाँ पर बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। सरकार की तरफ से आदेश जारी किया गया है, आपको अपने आधार कार्ड को राशन कार्ड से तुरंत के तुरंत 30 मई से पहले पहले लिंक करवाना है। अगर ऐसा नहीं करवाते हैं तो अब आपका 1 जून से यानी अगले महीने से राशन कार्ड की लिस्ट से नाम काट दिया जाएगा, राशन कार्ड रद्द हो जाएगा, निरस्त कर दिया जाएगा। तो सतर्क हो जाएं। वहीं अगली बड़ी खबर, बेटियों के लिए सरकार लेकर आई दमदार योजना, मिलेंगे इतने हजार रुपए। जी हाँ भाइयों बहनों, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार की ओर से लोगों के लिए कल्याणकारी योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिसमें से एक योजना कन्या सुमंगला योजना भी है। इस योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश की सरकार की ओर से बालिकाओं को और उनके उत्थान के लिए कन्या सुमंगला योजना 2023 के तहत घर की दो बालिकाओं को पंद्रह हज़ार रुपये का फ़ायदा दिया जा रहा है। दरअसल आपको बता दें दोस्तों, पंद्रह हज़ार रुपये ये उन बालिकाओं को मिलेगा जो बालिकाएं पढ़ना लिखना चाहती हैं, तो उनको सरकार की ओर से मदद दी जाएगी। घर में अगर आपका कोई ऐसा सहारे वाला योग्य नहीं है, तीन लाख रुपए से आपकी सालाना कमाई कमा होती है, तो आप भी अब इस योजना के तहत आवेदन कर सकते हैं। सरकार आपको पहली किस्त जन्म वर्ष के समय देगी, दूसरी किस्त आपका जब बच्चा कक्षा एक में प्रवेश करेगा तब मिलेगी दो हज़ार रुपये, छठवीं क्लास तक दो दो हज़ार रुपये, नौवीं कक्षा तक तीन हज़ार, दसवीं बारहवीं की पढ़ाई पास करने पर पाँच हज़ार रुपये मिलेंगे। वहीं अगली अपडेट, दूध हुआ फिर से महंगा, इतने रुपए तक बढ़ गई हैं कीमतें। जी हाँ, लागू हो चुकी है नई दरें। आपको बता दें, बिहार वासियों के लिए इस समय की बड़ी खबर आ रही है। बिहार वासियों के लिए महंगाई का फिर से झटका लगा है। दरअसल सुधा दूध के दामों में इजाफा हो चुका है। दूध के दामों में दो से तीन रुपये प्रति लीटर की बढ़ोतरी हो चुकी है। आपको बता दिया जाए कि उत्पाद कीमतों में वृद्धि की घोषणा कंपनियों की तरफ से कर दी गई है और ये जो कीमतें लागू होने के बाद में अब आपको फुल क्रीम का एक लीटर दूध बासठ रुपये का पड़ने वाला है, जो कि पहले मात्र उनसठ रुपये का पड़ता था। वहीं टोन्ड मिल्क अगर आप लेने जाते हैं तो वो अब उनचास रुपये की बजाय बावन रुपये प्रति लीटर के हिसाब से मिलेगा। और अगली बड़ी खबर, बिजली का बिल सरकार ने किया माफ़ करने का ऐलान, उठा लीजिए आप भी तुरंत फ़ायदा। अगर आपका बिजली का बिल बकाया चल रहा है, उसे माफ़ करवाना चाहते हैं तो बता दीजिए कि इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। भाइयों बहनों, एक साल तक का आपका बिजली के बिल पर लगने वाले ब्याज को सरकार ने माफ़ करने का फैसला किया है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ झारखंड के जमशेदपुर के उपभोक्ताओं को ही मिलेगा फ़ायदा। आपको बता दें, बिजली बिल माफ़ी योजना का ऐलान झारखंड के सरकार हेमंत सोरेन सरकार की तरफ से किया गया है, जिसमें से 30 जून तक आवेदन करके लोग इसका फ़ायदा ले सकते हैं। आम जन के लिए बड़ी खबर, दिवाली पर सरकार देने वाली है मुफ्त रसोई गैस सिलेंडर, साथ ही मिलेंगे पंद्रह सौ रुपये। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस बार की दिवाली आपके लिए काफ़ी खास रहने वाली है। जो ऐसे मजदूर भाई, श्रमिक, कामगार, गरीब लोग हैं जो अपनी दिवाली को निराशा के साथ मनाते हैं या फिर उनके पास पैसों की किल्लत होती है, घरों में रसोई गैस सिलेंडर भरवाने तक पैसे नहीं होते हैं, तो बता दें इस बार उत्तर प्रदेश की योगी सरकार की तरफ से आम जनता के फ़ायदे की खबर दी गई है। दिवाली पर बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश के एक करोड़ पचहत्तर लाख परिवारों को सरकार मुफ्त में रसोई गैस सिलेंडर मुहैया कराएगी। इसके अलावा खाद्य एवं रसद विभाग की तरफ से इसकी तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं। वहीं आपको बता दें, पंद्रह सौ रुपये भी मुफ्त में सरकार ने देने का फैसला किया है। तो कुल मिलाकर अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आपके लिए इस समय की बड़ी खबर आ रही है। वहीं अगली बड़ी खबर, घर बनवाने के लिए सरकार अब एडवांस में खाते में भेजेगी पैसे, लागू हो चुका है नया नियम। दोस्तों, पीएम आवास योजना को लेकर नया अपडेट आ रहा है। अब घर बनाने के लिए एडवांस में आपको ढाई लाख रुपए दिए जाएंगे। जी हाँ, मोदी सरकार की ओर से ये एक बड़ा बदलाव, नया नियम लागू किया गया है। इस स्कीम के तहत पूरे देश भर के शहरी और ग्रामीण लोगों को तीन करोड़ पक्के मकान अब तक बनाकर दिए जा चुके हैं।